ये खेल का तिसरा वीडियो है इससे पहले खेल का दो वीडियो जो है पले लिस्ट में ओलंपिक तथा प्रालंपिक जो है उपलब्द है जैसा वीडियो के सुरुवात में ही मैंने कहा था कि खेल से चार वीडियो आपको उपलब्द करवाएंगे चारों से एक कोश्चन आए को सामिल नहीं करेगा तो एक कोश्चन जो है इससे जरूर आएगा हाँ एक बात की गारंटी मैं देता हूं कि पाइटर्न बिलकुल यहीं रहेगा क्या रहेगा पाइटर्न जो है बिलकुल यहीं रहेगा 2021 में जितने भी खेल हूए बैडमिंटन, फुटबॉल, टेनिस, होकी, स्नूकर, टिरन डाजी यहां से एक कोश्चन आएगा जो कि बिलकुल ही जो है टॉफ काम है इस तरह के कोश्चन को जो गेस नहीं किया जा सकता है क्योंकि इसमें कभी भी कोई खेल जो है ऐसा नहीं है ज आपको जो है याद रखना है अब क्या सब इसमें जो है देखना है तो जैसा कि हम उपर में लिख दिये हुए है कि इसमें जो है तीन जीज आपको देखना है कि इस खेल से रिलेटेर जो है कौन जो है जीता है और जीतने वाले में भी कौन तो सिर्फ एक कल विजयता देख जाहे वह पुरुष हो चाहे वह महिला हो और वह किस देश के व्यक्ति है यानि कि कि किस देश ने हम खिताब जीता है और जोगुता है विए लिए इसають तो हम से अलग अलगी समन्त खितार दिये देखना है तो बैडबिन्टन का जितना आयोजन हुआ है जहां जहां पर उसको हम अलग-अलग कर दिये हैं तो अगर कोई खिताब रहेगा तो आपको कोई दिकत नहीं होगा आपको पता चल ज़ेगा कि यह जो है बैडबिन्टन से फुटबॉल से हैं तो जैदा जो इंपोटेंट है उसमें बैडबिन्टन फुटबॉल टेनिस और होकी है तो आई हम चलते हैं आज का कोश्चन देखते हैं देखिए जैसा कि हम बताए थे कि सिर्फ एकल विजयता देखना है तो देखिए फर्स्ट है बैडबिन्टन का जो योनेक्स ठाइलेंड ओपन 2021 तो इसमें भी आपको जो है दो ही चीज देखना है पुरूस एकल विजयता कौन है तो विक्तर एक्सेल सेंड जो की देनवार के के हैं और महिला एकल विजयता कौन है कैरोलीन मारिन जो की स्पेन की है दुसरा देखिए यूगांडा इंटरने विजयता कौन है तो मालवी का बनसोड है जो की वह भारत से है अब आए देखते हैं तीसरा है देनमार्क मास्टर्स बैडमिंटन 2021 तो इसका जो है पुरूस एकल विजयता कौन है तो यहां जो है बिरियान यांग जो की कनाडा के है और महिला एकल विजयता कौन है तो महिला यूगल उप विजयता की बात करें तो अस्वीनी पुनप्पा एन सिक्की डेड़ी देखिए यूगल का मतलब क्या होता है कोई खेल अगर जो है दो आदमी के साथ खेलता जैसे कवड़ी में क्या होता है तो बहुत आदमी रहते हैं तो वहां पर यूगल हो जाएग फैंश हो जाएगा तो लेकिन येंचे को होता है यह segunda के मतलर के सिर्फ एक आदमी रहेगा तो यहाँ पर जो है यह जो है भारत से है तो यह इन दोनों को नाम आपको याल रखना आप देखिए चौथा जो है वह है योनेक्स स्विस ओपन या उसे जो है कभी कभी कोश्चन जो है आज आता है स्विस बैड्मिंटन चैंपियन्सीफ तो इसके पुरूस एकल विजेटा कौन है तो वि भारत से है और इसलिए इंपोर्टेंट हो जाता है अब देखिए पांचमा कोश्चन है देन्मार्क ओपन बैड्मिंटन 2020 तो इसके पुरूस एकल विजेटा कौन थे तो एंडर्स एंटोन सेन जो कि देन्मार्क के है और महिला एकल विजेटा कौन है नाजोमी ओकुहारा जो कि जापान की है अब देखिए छठा है तोयाटा थाइलेंड ओपन बैड्मिंटन चैंपियंशीब तो इसका पुरूस एकल विजेटा कौन है तो विक्टर एक्सेल सेन देन्मार्क के है और कैरोलीना मारिन जो कि स्पेंड के है अब सात्वा है बी डबलू एफ जिसका फूल पर मोता है वोल्ड टूर्स फाइनल वैड्मिंटन चैंपियंशीब तो इसका पुरूस एकल विजेटा है वो एंडर्स एंटोन सेन है जो कि देन्मार्क के है और महिला एकल विजेटा है टाई ट्यू जींग टाइवे किया है अब आएए देखते हैं योनिक्स ऑल इंग्लेंड ओपन दोजार एकिस तो इसका पुरूस एकल विजेटा कौन है तो ली जी जिया जो कि मलेशिया के हैं और महिला एकल विजेटा है नोजूमी ओकुहारा जो कि जापान के है युक्रियन इंटरनेशनल दोजार एक सब्वाइद हुआ इसके पुरूस एकल विजेटा कौन हे तो प्रियांसी रजावता है जो कि भारत के है अब डेकिये है हंगेरियन इंटरेनेशनल जूनियर चैमपियनसीप 2021 इसके भी पूरूस एकल्विजेटा earned एंटोंसेन यो कि डिन्वार्च के हैं और महिला एकल्विजेटा इसमें थे का अब देखिए तोकियो ओलम्पिक जो खेल हुए थे उसमें भी बैड्मिंटन का खेल हुआ था न उस बैड्मिंटन में जो है पुरूस एकल विजेटा की अगर बात करें तो स्वल पदक कौन जिता था तो विक्तर एक्सल सेट जो की डेनमार्क के थे रज़त पदक जो है चे स्वल पदक जो है चेन यूफेई चीन के थे रज़त जो है टाई त्यू चीजिंग जो की चीन टाइपे के थे और कास्ट जो है पीबी सुन्दू भारत ने जीता है अब देखिए पैरा बैटमिंटन इंटरनेशनल 2021 जो की दूबए में हुआ था इसमें जो है फर्स्ट र कौन जीते थे तो परमोध भगत कृष्णा नागर और प्रेम कुमार जो है जीते थे अब देखिए कहां-कहां जो बैटमिंटन का खेल होने वाला है वह से इस टाइप का क्वोश्चन जो है नहीं पूछा है अभी तक पूछा है उलम्पिक से ही पूछा गया था आप उया तो विस बैडमेंटन चैंपेंशिप 2026 में होगा और चीन जो है अठारवा सुधी रुमन कप जो है 2013 में जो है आयोजित करेगा और बैंककॉक में जो कि थाइलेंड में जो है 32 थामस कॉफ और 29 अगर बात करें तो उबेर कॉफ यह दोनों जो है एक ही में आयोजन होता है अब देखिए अब कुछ बात कर लगते हैं कि फ्रांसिसी और पेन जो है दो जाजकी जो है उसमें जो विजेता कॉन है तो कांता सुनियामा जो की जापान की है और महिला एकल विजेता कॉन है आकाने यामा घुची जाफान की है अब देखिए ठामस्ग और अब अब साके हमने बोला था बुरुशों के लिए जो डीनिवह ऑग terminals view और महिलाओं के लिए जो इन्हेंद विपजानों है जो है दोaggio यह उद्वान है यह चौन्येंदो किस्वेस्वेस्वेसान ही लेकिन कोबिकान तक नहीं हो पाया है और थॉमस कब भीजयता है Canal owning उसमें चोडवी वार होने जीताा है उपंपिर कोप गैसन जीता है और प्रफ में आपको एक गॉस्ययों हो तो तो सुधिर्मन कॉप जो है इस देखिए सुधिर्मन कफ है तो यहां संस्क्राइब जीत हुआ था और यहां जो है चीन ने इसमें 12 बार बात करें तो देख लेते हैं इसमें कौन कौन से जीते हैं तो देखिए मिस्रित 20 टीम चैंपियन्स विजेटा देश की बात करें तो चीन जो है इसमें जो है जीता है और सकेंड अस्थान पर जापान रहा और 12 अस्थान पर भारत रहा है अब देखिए वर्ल्ड टूर फैनल से 2021 तो इसमे पुरूस एकल विजेटा जो है कौन हुए तो विक्टर एक्सेल सेन जो कि डिर्मार के हैं और महिला एकल विजेटा जो न सी सी यूंग दक्षिन कुरिया के है और उप्ट विजेटा के गर बात करें तो पीबी सिंडू जो की भारत के हैं अब आएदेखते हैं जो कि वरी में आयोजित हुआ था तो इसके जो है विजेता कून थे टीम तो बारियन म्यूनिक की टीम थे और ये टीम जो है जर्मनी की है कहां की है जर्मनी की टीम है और अगर इसकी बात करे तो इसके जो स्टार श्ट्रैकर जो है वो कून है रोवर्ट लेवान डोस की और इसे ज आया है अब आईए देखते हैं कोपा डेल रेट टूरामेंट 2020 से 21 इसका आयोजन 17 अपरेल 2021 को हुआ था और इसमें अगर बात करें तो विजेटर टीम कुण है तो बारसी लेना कलव है कौन है बारसी लोना कलव है और बात करें बारसी लोना कलव के स्ट्रैकर कौन है तो लि जीता है देखिए तिसरा है UEFA यूरोपा लीग 2020 से 21 इसमें जो विजेटा टीम कौन से डेश के थे तो अस्पेन के थे अस्पेनिस कलब विलाईयल कौन थे तो अस्पेनिस कलब विलाईयल अब आएए देखते हैं चौथा है UEFA सूपर कफ 2021 इसके विजेटा टीम है चेलसी जो की पिनाल्टी सूट ओट में जो है उन्होंने जीता है आपको याद रखना है चेलसी जो है इसके विजेटा टीम है आईए अब है दुरंड कफ तो दुरंड कफ के विजेटा कौन है तो गोवा आपको याद रखना है एपसी जो है गोवा है और गोवा के कप्तान कौन थे एंड बेडिया जो की सर्फरेश्ट खिलारी का पुरुसकार जो है उसे जो है मिला है अब देखिए UEFA Euro Cup 2020 इसका जो है विजेटा देश कौन है तो इटली है अब देखिए Hero Indian Super League 2020-21 इसके विजेटा कौन है तो मूंबई City है कौन है मूंबई City है और यहाँ जो है उसे जो पाला खिताब जो है मिला है पाली बार इसे जो है मिला है अब आएए देखते हैं Bundesliga 2020-21 इसके विजेटा कौन है तो बारियर म्यूनिक टीम और बारियर म्यूनिक टीम ने जो है यह किताब जो है तीसवा किताब है उसका कौन सा तीसवा किताब है देखिए UEFA Championship League 2020-21 एक महिला के लिए है और एक पुरूस के लिए तो महिला के लिए अब पुरूस के लिए कौन है तो पुरूसों में देखिए तो चेलसी है कौन है विजेता चेलसी है और महिला की बात करे तो बारियर लेना टीम है तो आपको यह अब देखिए हैं English Premier League इसके विजेटा कौन है तो मैंचेस्टर सीटी जो की पांच बावार जो यह खिताब जिएछ जीता है अईए अब देखते हैं एफ एक अपप दोहजार वीस से एक इस इसकी विजेता है लिसेटर सीटी कौन है लिसेटर सीटी अब है अस। में अस्पेणिस ला लिंगा इसके विजेता है एटलेटिको मेड एडरीड और एडर यह अब देखिए ओपा अमेरinks फूटबॉल दो हजार एक कीस इसके विजेटा टीम कून है अर्जेटीना है और इसकी अगर सर्फ्रष्ट इस खेल में खिलारी की बात करे तो लियूनेल में सी और सर्फ्रेच्ट गोल्कीपर बनके उब्रे कून एमिल यानू यह सब नहीं देखना है सिर्फ आपको बिजेता देखना है अब देखिए भविस में होने वाले फुटबॉल खेल कहां कहां होने वाले हैं यहां से इस वार दरोगा में पूछ दिया हुआ था कि 22 फीफा फुटबॉल विसकप कहां होगा तो कटर में तो में कोपॉपा अमेरिका फुटबॉल का क्यों है खेल आयोजन होगा दोजार चोबीस में फिर जो है सतरबे यूई एफए यूरो फुटबॉल खेल तूनामेंट का भी जो आयोजन होगा बाइसवा फीफा फुटबॉल विसकप कटर में 2022 में जित होगा तैसवा फीफा विश्डियलेंड में फीफा कलाव फूट वॉट वॉल्व विसक अप जो है दो 10 तेस में इसके बार जो है आयो जीध होगा अब देखिए दो 230 में फीफा अंडर 20 पूस विसकाफ जो है इंडोनेशिया में जित होगा और 2022 में अंडर 17 महिला विसकाफ जो है भारत में जो है जीत होगा और इसका सुभंकर भी जो है इभा है क्या है इसका सुभंकर रहेगा इभा अब देखिए 2022 में हम महिला ACI football cup यह भी जो भारत में होने माला है 2023 का फीफा अंडर सेवन्टी पुरू सुविस कप पेरू में होगा अब है 7 Championship तो 7 Championship के विजेटा जो है भारत है कौन है भारत है और यह आठवी बार जो भारत जीता है कितने बार आठवी बार जीता है और इस बार की भारतिये टीम के कप्तान कौन थे तो सुनील चेतरी अगर आपको पूछ दे के सुनेल चेतरी किस खेल से सम्मंदित है तो इस तरह से याद रखना है तोक्यो जो फुट बॉल से देखिए अब देखिए टेनीस का खेल से हम देखते हैं जितने भी टेनीस से समंधित जितनी भी खेल आयजित हुए है उसमें देखिए ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 है उसमें जो महिला एकल विजयता नावमी ओसाका है जो कि डीग से और इसका है इसका वूपु विजयता आपको याद में रखना है अब देकि hatte और दोवधावी ओं टेनिस टूनार्मेंट 2021幹嘛 इसका महला एकल विजेटा कौन है तो एरीना सावाले का जो कि बेलारूस की है और यह जो है एरीना सावाले का जो है तीसरी बार जो है किताब जो है जीता है अब देखिए जो होता है डूबै टेनिस चैंपियनसी तो इसके महला एकल विजेटा कौन है गवाईने मुगुरू जो कि अस्पेन की है और पूरुस एकल विजेटा की बात करें तो असलन कराट सेव जो की रूस की है अब देखें कतर ओपन 2021 इसका आयोजन मार्च 2021 में हुआ था और इसके एकल विजेटा कौन है तो नीको लोज बासी लासवीली जो की जवर्जिया की है और इन्होंने जो च एकल विजेटा है वो कौन है एसली बार्टी जो कि आस्ट्रेलिया के रहने वाली है और पूरुस एकल विजेटा कौन है तो हार्वर्ट अर्केज जो की पॉलेंड के रहने वाले हैं अब देखते हैं डबलू टीटी चैंपियंशिप 2020 इसका जो है मिक्ष डवल विजेटा जो की भार्ट से रिलेटेर है तो मनी का बत्रा और जी साथिया दोनों है अब देखिए यूएस ओपन 2021 इसका जो पूरुस एकल विजेटा कौन है तो डेनियल मेडेव डेव कौन है डेनियल मेडेव डेव जो की रूस के रहने वाले हैं और इसका महिला एकल विजेटा की बात करें तो एम्मा रादू कानू ब्रिटेन पूरुस एकल जो है डेनियल मेडेव रूस की है और महिला एकल विजेटा है एम्मा रादू कानू जो की ब्रिटेन की है अब देखिए और टोक्यो ओलम्पिक जो खेल हुए थे उसमें जो टेनिस खेल से रिलेटेर देखिए प्रमनी के जो कि है करिण कारे और कास प्रदग की बाट के दो महिला प्रमनी देखी J Weix किस खेल समन्दित है आपको याद रखना है एटीपी कप जो है फुटबॉल से समन्दित है और इसके विजेता कौन है तो डेनियल मेडे डेव जो कि रूस के रहने वाले हैं अब देखिए फ्रेंच फ्रांसीसी ओपन 2021 इसके महिला एकल विजेता है बारवोडा क्रेजी कोब जो कि चेक गनराज के रहने वाले है और पुरूस एकल विजेता है नोवाक जो की सर्विया के खिला रही है अगर बात करे तो बेल गरेट ओपन की तो पुरूस एकल विजेता भी जो है नोवाक जो को बीच हुई है कौन है नोवाक जो को बीच अम तगे सोलमा है विब लंडन जुनियर पूरूस चेंपियनशी विजेता इसके विजेता है कुझ तो समीर बनार जी जो की भारत के हैं अब देखिए बीव लंडन 2021 इसका पूरुस एकल विजयता है वह नोबाक जो को भी चुकि सर्विया की है और महिला एकल विजयता है इसलिए बार्टी जो कि आश्ट्रियलिया की है इतलियन ओपन कि और बात करें तो इसके पूरुस एकल विजयता है राफेल नडाल जो कि अ स्पेन की है और महीं एकल विजयता की बात करें तो इगा फिटेग जो की पॉलेंड की अब देंकि ऐस्ट्रोवा वोपन की बात करें तो इसके महीरा यूंगुल विजयथा की बात करें भारत भी है इसमें तो इसलिए सान्यय मिल kommis चीन गूप दोनों जो है मिलकर जो है इसी जो जीता है तो इसलिए जो है आपको यह भी याद रखना है ओश्ट्रवा ओपन देखिए सेंट पीटर्स वर्ग लेडिज ट्रॉफी 2021 इसमें जो महिला एकल विजेता बने है वो कून है डारिया का साथ की ना जो की रूस की है और 21 वा है वेस्टर्न एंड सडर्ण ओपन टेनिस 2021 इसके पूरूश एकल विजेता है कोन एलेकजेंडर जो की जर्मनी के है और महिला एकल विजेता एसले बाटी जो की आस्ट्रेलिया के है अग पूरूश एकल विजेता देखिए सेन डियागो ओपन टूनामेंट का और इसके वीजटा के अगर बात करें तो यृूरोपियर olduğ team जीते हैं तो आपको याद रखना है कौन से देशने जो है यह जीता है तो आपको याद रखना है यूरोपियर के देशने यूरोपियर टीम और इसके कफ्तान कौन तो ब्योर्न बोर्ग थे क्रेमलीन कप इसके महिला एकल विजयता है एनेट कॉंटा विर जो की एस्टोनिया के हैं और पूस एकल भी एता है आसलन कराथ सेव जो की रूस के हैं तो के पचीसवा है इंडियन वेल्स मास्टर्स 2021 इसमें जो है देखिए बत्तिसवा पूरुस ख फिर शेल का आयोजन हुआ था और है बत्तिसवा पूरुस एकल विजयता में जो है कैमेराउन नोडी जो की ब्रेसेटेन के हैं और महिला में जो है पाउला बड़ोसा अब टोक्यो ओलम्पिक में जितने भी खेल वेटे टेनिस रिलेटेड उसमें देखिए स्वान पदक जो है बेलिंडा बेंसिक जो के स्वीटेजर लेंड के रहने वाले थी रज़त पदक जो है मारकेटा वोडरू शोबा जो के चेक गनराज की है और कास पदक जो है यह पर उसमे बात करें तो जार्मनी में जाने वाले है विड़ीजा सुभ लिना की जो कि heaven की है इसका जो है पचासमा महिला के लिए जो है खेल आयो जिन होगा था इसमें जो पचासमा महिला एकल खिताब जीता है कौन गार्विन, मुगुरूजा, स्पेन की है और 45 जो है महिला यूगल खिताब की अगर बात करें तो बारबोडा केरेज सी कोवा है वैसे याद ने रखना सिर्व आपको एकल महिला याद करना है अब देखिए पुरूसों का एटीपी टूर्स मैट फाइनल से 2021 इसमें बाबाना पुरूस एकल बिजेटा कौन है तो एलेकजेंडर जिवेरेव जो की जर्मनी के है अब ये देखिए होकी सिरेटे जितने भी खेल आयो जित हुए है उन सब में देखिए तो यूरो होकी नेशन चैंपियंशिफ दो आलेकिस इसमें जाल अस्पर्धा में स्वण पदक निडरलेंस ने जीते हैं रजट पद्धा जर्मनी ने जीते हैं और कास पदक निलग्यम जीते हैं तीश्रा है राश्टी आइस होकी चैंपियंशिप इसमें पुरूस वर्ग की विजेता की अगर बात करे तो महिला बहुति बद सीमा पुलिस इटी वीपी हिठे और महिला वर्ग की अगर बात करे तो दिल्ली इसमें जीती हुई है अब है 11 महिला सीनियर राष्टी होकी चैंपियन सीफ इसके बिजेटा जो मधपरदेश हुए है एगार भी महिला जुनियर राष्टी होकी चैंपियन सीफ इसके बिजेटा जो है हरियाना हुए है एक फर्स्ट मेहला अंतर विभाग्य सीनियर राष्टि चैंपियन्सीप इसके विजेटा जो रेलवे एस्पोर्ट परमोसन बॉर्ड है कुण है रेलवे स्पोर्ट प्रमोसन बॉर्ड जो है जीते हैं अब भविस में होने वाले जितने हुकी के खेल है तो 2022 में पंद्रमा हो पूर्ष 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 पुरू समर्द में सवनपदक किसमें जोते हैं एक सट्रेलिया दिखे हैं और कास पड़ली भारत जीन जिते हैं 10 वह अमीद कि देखिए तो आर्जर्लेंद जीते हैं और बृत करा लेते हैं कि वैसे इंपोर्टेंट नहीं है फिर भी देख लेते हैं ACVS ACN Snooker Championship 2021 इसके विजेटा जो है कौन है तो भारत से ही है पंकज आडवानी जो है इसमें जो है जीते हैं अब देखिए हैं विजेटा सौन मर्फी है कौन है सौन मर्फी जो की इंगलेंड करहने वाले हैं अब देखिए आउल इंडिया ओपन 6 रेड़ स्नूकर चैंपियंशिफ इसके विजेटा है हसन ए बाडामी कौन है हसन ए बाडामी अब देखिए तीरंदाजी के जितने भी खेल हुए है तो देखिए हुंडवी तीरंदाजी भी स्कप 2020 आप देखिए फर्स परदरसन देखिए किस प्रकार है तो अतून दास जीते थे पूरूश सिंगल्स में दीपीका कुमारी जीते थे महिला सिंगल्स में कॉम लीका बारी अंकीता भगत और डीपी का कुमारी जो यूगल जीते थे यूगल मतलब क्या मिक्स हो गया बहुत जैदा एक से जैदा है तो स्वन पदक इन्होंने तीनों जीते थे अब दखिये सकेंड अश्टेट जो भागी नहीं लिया और थर्ड अश्टेट में बाहर और बात परूंस में जो है इन्होंने जीते थे अपयर अगर बात करें पूरूस में तो अभिस हीक घेते हैं एग यह पूरूस में और कंपांड सिंगल में डीते हैं अधे हैं त्रीत mới विस्व चैंपेंशिप 2021 इसमें भात का परदरसन यह है कि महला कंपाउंड एकल में जो है जोती सूरेखा वे नाम जो की रज़त पदक जीते हैं और महला कंपाउंड टीम के अगर बात करें तो जोती सरेखा वे नाम मुश्कान किरार पिरिया गुर्जर यह तीनों मिलाकर ज जीते हैं और कंपाउंड मिक्स में जो है अभी सेक वर्मा जियोती सूरेखा वे नाम यह दोनों मिलकर जो है रज़त पदक जीते हैं तो जितने भी थे टूनामेंड से रिलेटेड यह जो है बहुत ही इंपोर्टेंट है लेकिन इसका गेश ने किया जा सकता है इसलिए